सो हेलो एवरीवन आज हम लोग पढ़ेंगे Alfa 1 Antitrypsin Deficiency के बारे में। हमने दो पढ़ लिए हैं जो कि मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स थे हमारे लिवर के लिए, that is हीमोक्रोमेटोसिस और विल्सन डिजीज़। अब हम लोग पढ़ेंगे Alfa 1 Antitrypsin Deficiency. ये एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, इसमें म्यूटेशंस होती हैं जिसकी वजह से मिसफोल्डिंग हो जाती है। स्पेसिफिकली यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? Alfa 1 Antitrypsin की। Alfa 1 Antitrypsin जो है वो इनहिबिट करता है प्रोटीएजेस को। जो हमारे न्यूट्रोफिल्स है ना, वो एक प्रोटीएज जो है वो सिक्रीट करते हैं, that is elastase. जानती हो कि न्यूट्रोफिल्स जो हैं वो अच्छे होते हैं हमारी बॉडी की इम्यूनिटी के लिए, लेकिन अगर वो हमारे को अटैक करने लग जाए तो थोड़ी अच्छी बात है कोई। तो क्या होता है कि हमारे जो लंग्स हैं उसके अंदर मान लो कोई प्रॉब्लम आई, जैसे कुछ भी, जैसे होता है कि कोई म्यूकस है, कोई ऐसी चीज़ आ गई जो कि हमारे लिए फॉरेन है, तो फिर न्यूट्रोफिल्स आए, उसने उसको ख़त्म कर दिया, ठीक है, हल्की छोटी मोटी चीज़ थी। लेकिन अब क्या हुआ कि जो Alfa 1 Antitrypsin होता है वो उस प्रोटीएज को, न्यूट्रोफिल्स के प्रोटीएज को इनहिबिट करता है कि बस अब तेरा काम खत्म है, अब तू जा वापस। लेकिन अगर Alfa 1 Antitrypsin नहीं है तो ये जो इलास्टेज, ये जो प्रोटीएज है, ये क्या करता है, हमारे लंग्स के इलास्टिक फाइबर्स को तोड़ना शुरू कर देता है। तो अगर वो तोड़ेगा तो हमारा जो लंग का एल्वियोलाई है वो इलास्टिक ही नहीं रह पाएगा, तो वो कोलैप्स हो सकता है। So that will lead to pulmonary emphysema. This is a condition where destructive proteases are not inhibited. So th-, this will lead to pulmonary emphysema. Also affects liver. हाँ, तो हमने ये लंग्स की बात करी है, अब लिवर के बारे में पढ़ रहे हैं तो लिवर की भी कुछ बात कर लेते हैं। लिवर के अंदर क्या होता है कि ये जो मिसफोल्डेड प्रोटीन है ना वो एक्यूमुलेट हो जाती है, क्योंकि ऑब्वियसली ये जो प्रोटीन्स हैं ये लिवर में ही बननी है। तो लिवर के अंदर क्या होता है, ये जो मिसफोल्डेड प्रोटीन्स हैं वो एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाती हैं। अब हमने यहाँ पे बात कर ली कि Alfa 1 Antitrypsin जो है वो मिसफोल्ड हो रहा है, लेकिन किस जीन की वजह से हो रहा है? तो वो जो जीन है that is P I M M gene, ये नॉर्मल है। एम एम जब आए तो that is normal. P I is protease inhibitor, M M मतलब नॉर्मल। कौन से क्रोमोसोम पे होता है? क्रोमोसोम नंबर 14। अब इसके अंदर जब म्यूटेशन आती है, मोस्ट कॉमन म्यूटेशन है P I ji ji. M M की जगह जी जी आ जाए, that is कि दोनों ही अलील जो हैं वो एबनॉर्मल है, ये तो बस तबाही ही करेंगे। अब पैथोजेनेसिस में क्या होता है, मिसफोल्डिंग हो गई, ऑब्वियसली ये हमने यही पढ़ा ना, मिसफोल्डिंग हो जाती है, और मिसफोल्डिंग हो गई, एग्रीगेशन हो गई लिवर के अंदर। अब उसकी वजह से प्रो अनफोल्डेड प्रोटीन का रिस्पॉन्स आएगा कि हम बोलेंगे कि जब कोई प्रोटीन जो है वो अनफोल्डेड होती थी तो हमारे जो सेल्स हैं वो एपोप्टोसिस करने लग जाते थे कि हाँ ये तो गलत काम कर रही है, तो एपोप्टोसिस करने शुरू कर देंगे वो लोग। हमारे लिवर के अंदर ऐसी डिग्रेडेशन शुरू हो जाएँगी उनके सेल्स की।
लंग्स के अंदर हमने पढ़ लिया एम्फाइसीमा हो रहा है। मॉर्फोलॉजी में हम देखेंगे ग्लोबुलर इंक्लूजन्स बन रहे हैं हिपैटोसाइट्स के अंदर। ग्लोबुलर इंक्लूजन्स हम उसे स्टेन कैसे कर सकते हैं? P A S that is periodic acid Schiff staining, वो पॉजिटिव देता है। क्लिनिकल फीचर्स में अगर तो ये कम्प्लीटली रिकवर करे तो तो ठीक ही है, लेकिन अगर नहीं करे तो वो क्रोनिक कंडीशन में जा सकते हैं और उसके बाद सिरहोसिस भी कॉज कर सकते हैं। जिनके अंदर पी I जी जी होता है म्यूटेशन, उनके अंदर थ्री परसेंट चांसेस है हिपैटिक सेल कार्सिनोमा होने के। So H C C in three percent of P I G G adults. Neonatal hepatitis भी हो जाता है, जो जो कि जॉन्डिस होता है। अगर अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन डिफिशिएंसी हो तो फिर नियोनेट्स में हेपेटाइटिस जॉन्डिस हो जाता है ट्वेंटी टू टेन परसेंट, मतलब ten to twenty percent of the newborns में। इसका क्या ट्रीटमेंट हो सकता है? लिवर ट्रांसप्लांटेशन कर दो ताकि उसके अंदर जो जीन है वो सही निकले। और ऐसे लोगों को जिनके अंदर अल्फ़ा वन एंटीट्रिप्सिन की डेफिशिएंसी होती है उन्हें स्मोकिंग तो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि स्मोकिंग की वजह से जो पार्टिकल्स हमारे अंदर लंग्स के अंदर जाते हैं वो होते तो फ़ॉरेन ही हैं, तो इसीलिए हमारी बॉडी न्यूट्रोफिल्स बनाती है। तो न्यूट्रोफिल्स अगर बनाएंगे तो वो इलास्टेज करेंगे। अब इलास्टेज को तोड़ने के लिए जो हमारा एंटीट्रिप्सिन था वो अब है ही नहीं, तो इसीलिए इलास्टेज जो है वो जब टूटेगा, इलास्टिक फाइबर्स टूटेंगे तो फिर एम्फाइसीमा हो जाएगा। तो that is avoid smoking. So yeah this was about alpha one antitrypsin deficiencies. हमने सारे मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स पढ़ लिए हैं जो कि लिवर के अंदर आते हैं। If you have any query you can ask, and if you like the video please subscribe. Thank you.